नमस्कार विद्यार्थियों, हम कर रहे हैं कांग्रेस में उग्रवाद पर तीसरा व्याख्यान। विगत व्याख्यान में हम उग्रवादी आंदोलन के कारण कर रहे थे, जो कि कांग्रेस में प्रारंभ हुआ था। कांग्रेस के जन्म यानी कि अठारह से लेकर के 1905 तक का जो काल था वो उदारवाद के नाम से था, और क्योंकि उसमें उदारवादी लोग थे, उन्होंने अंग्रेज़ों के सामने जो अपनी बात रखी उसमें अनुनय विनय, प्रार्थना पत्र, पिटिशंस, ये शिष्टमंडल, ये सब था। लेकिन अंग्रेज उसका सही रेस्पॉन्स नहीं दे रहे थे। तब फिर कांग्रेस में एक नई विचारधारा उत्पन्न हुई जिसको उग्रवादी विचारधारा कहते हैं। ये हम विगत व्याख्यान में ये कारण कर रहे थे। और विगत व्याख्यान में हम आर्थिक कारणों में चर्चा कर रहे थे कि देश में बार-बार अकाल पड़ रहे थे, भारत से गेहूं इंग्लैंड भेजा जा रहा था, और ऐसी तंगी हालत में भी यहाँ लॉर्ड कर्जन ने कलकत्ता में विक्टोरिया मेमोरियल एक भव्य भवन बनवाया। 1903 में एक दरबार का आयोजन करके लाखों रुपया खर्च किया। तो ये इन कारणों से यहाँ किसानों में, मजदूरों में, तमाम तबकों, शिक्षा जो शिक्षित लोग हैं, तमाम तबकों में एक रोष था। विद्यार्थियों, सामने स्लाइड पे लिखा हुआ है विगत आंदोलन, इसको कृपया विगत व्याख्यान पढ़ना है आपने, विगत आंदोलन नहीं, ये विगत व्याख्यान की बात है। अब उग्रवाद के उदय के कारणों में अगला जो कारण है वो है सांस्कृतिक नवजागरण। देखिए, यह बात पूरी तरह सही नहीं है कि सुधारवादी सदैव राजभक्त रहे। उन्होंने सामाजिक बुराइयों को दूर करने के लिए ब्रिटिश सरकार के हस्तक्षेप की नीति में रुचि प्रदर्शित करते हुए उनकी नीति का कटु विरोध भी किया। जिस समय जर्मन विद्वान मैक्स मूलर अपनी स्टडी से प्राचीन भारत की सांस्कृतिक गरिमा को उद्घाटित कर रहा था, उस समय परंपरागत समुदायों की पहचान बनाए रखकर और उसको महिमा मंडित करके राष्ट्रीय चेतना को सुदृढ़ बनाने की प्रवृत्ति भारत के अनेक भागों में स्पष्ट रूप से दृष्टिगोचर होती है। उसी समय बंकिम चंद्र पाल बंगाल में बंगाल में बंकिम चंद्र पाल ने श्री कृष्ण को एक आदर्श सांस्कृतिक नायक के रूप में प्रस्तुत किया, जबकि अमृत बाजार पत्रिका ने चैतन्य महाप्रभु की, महाप्रभु से यूँ कहें कि प्रेरणा ग्रहण की। रामकृष्ण परमहंस ने सभी धर्मों की अच्छी अच्छी बातें अपनाने की जिस वैचारिक उदारता का परिचय प्रस्तुत किया, उनसे अधिक परिष्कृत रुचि वाले बुद्धिजीवी प्रभावित हुए। विवेकानंद ने तो राष्ट्रभक्ति के साथ साथ आत्म सहायता और मानवीय शक्ति के निर्माण जैसे गुणों के विकास पर बल दिया। इन सभी बातों ने वह आधार भूमि तैयार कर दी जिस पर भविष्य में राष्ट्रवादी सरलता से आगे बढ़े। महाराष्ट्र में लोकमान्य तिलक ने गणपति महोत्सव और शिवाजी महोत्सव की शुरुआत कर नव जीवन एक का मतलब यूँ कहें कि संचार किया। इन महोत्सवों, महोत्सव जो थे, इनके पीछे जो प्रेरणा काम कर रही थी वह परंपरागत आदर्श चरित्रवान नायकों की थी। लाला लाजपत राय के सहयोगी थे एक लालचंद। उन्होंने राजनीति में आत्मोत्सर्ग की एक रचना की, जिसका टाइटल राजनीति में आत्मोत्सर्ग की रचना करके पंजाब के नवयुवकों में क्रांति की भावना सृजित की। 1900 में विशाखापट्टनम एजेंसी के जो तमिलनाडु है वहां पे कोरा माल्या के आंदोलन में आदिवासियों में साम्राज्यवादी भावना की झलक, साम्राज्यवाद विरोधी भावना की झलक प्रदर्शित हमें होती है। कोरा माल्या ने अपने को पांच पांडवों में से एक पांडव बताकर पांच हजार आदिवासियों को एकत्रित कर लिया और पुलिस की चौकियों पर धावा बोलकर उसने अंग्रेजों को देश से भगाने का काम प्रारंभ किया। और ये जो था, ये एक ऐसा कार्य था जो लोगों के अंदर उनको उत्साहित कर रहा था।
यह स्पष्ट है कि सांस्कृतिक आंदोलन भी देश में राजनीतिक आंदोलन को प्रबल बनाने में सहयोगी सिद्ध हुए। राजा राम मोहन राय ने प्रेस और वैचारिक स्वतंत्रता का जो है विचार रखा। स्वामी दयानंद सरस्वती ने स्वराज्य और विवेकानंद ने राष्ट्र प्रेम, हिंदू धर्म की महानता और अरविंद घोष भी इसी प्रकार के विचार रख रहे थे। अरविंद घोष का कहना था कि स्वतंत्रता जीवन का उत्तम लक्ष्य है और हिंदुत्व ही हमारे लिए यह पूर्ण कर सकता है। तो ये जो कार्य चल रहे थे, ऐसे विचार चल रहे थे, ऐसे आंदोलन चल रहे थे, इन्होंने एक पृष्ठभूमि तैयार की और भारतवासियों में आत्मविश्वास, आत्मशक्ति, आत्मगौरव की भावनाएँ प्रस्फुटित हुई, जिनके प्रभाव से उन्होंने उदारवादियों की भिक्षावृत्ति को तिरस्कारपूर्ण दृष्टि से देखना प्रारंभ किया और उग्रवादी विचारधारा की तरफ़ लोग प्रेरित हुए। अब विद्यार्थियों, हम बात करते हैं कि उग्रवादियों के उद्देश्य क्या थे। उग्रवादियों का प्रमुख उद्देश्य स्वराज्य प्राप्ति का था। इस दल के चार प्रमुख कांग्रेसी नेता, जिनमें हैं बाल गंगाधर लोकमान्य तिलक, लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र और अरविंद घोष। ये बड़े लीडरशिप इनकी। इन्होंने अपनी नीतियों को परिभाषित किया और लोगों का मार्गदर्शन किया। तिलक कहा करते थे कि स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। विद्यार्थियों, यह नारा उग्रवादियों का प्रमुख नारा बन गया। तिलक के अनुसार स्वराज्य के बिना न तो कोई सामाजिक सुधार हो सकते हैं, न कोई औद्योगिक प्रगति, न कोई उपयोगी शिक्षा और न ही राष्ट्रीय जीवन की परिपूर्णता। 8 जून 1906 के शिवाजी महोत्सव पर कलकत्ता में दिए गए अपने भाषण में तिलक ने कहा था कि इस समय स्वदेशी बहुत ज़रूरी है, हमें हर बात में स्वदेशी होना चाहिए। स्वदेशी की भावना माँ के दूध के साथ ही ग्रहण की जानी चाहिए। नौजवान पीढ़ी के मन में हर विदेशी वस्तु के प्रति गहरी घृणा की भावना पैदा की जानी चाहिए। ये तिलक के विचार थे।
अरविंद घोष अरविंद घोष कहते थे कि राजनीतिक स्वतंत्रता एक राष्ट्र का जीवन श्वास है। बिना राजनीतिक स्वतंत्रता के सामाजिक तथा शैक्षणिक सुधार, औद्योगिक प्रसार तथा नैतिक उन्नति की बात सोचना मूर्खता की चरम सीमा है। इसी प्रकार लाला लाजपत राय, उनके अनुसार जैसे दास जाति के कोई आत्मा नहीं होती और आत्मा के बिना मनुष्य एक पशु है, अतः देश के लिए स्वराज्य परम आवश्यक है। सुधार अथवा उत्तम राज्य इसके विकल्प नहीं हो सकते, ये लाला लाजपत राय कहते थे। विपिन चंद्र पाल ने अपने जो शब्दों की व्याख्या की, शब्दों में जो अपनी मांगों की, कि देश में नया नारा सुधार नहीं, रिफॉर्म नहीं है, सुधार नहीं है, अपितु री रिफॉर्म है। विद्यार्थियों, एक तो reform R E F O R M, reform यानी कि सुधार, एक री और फिर गैप देकर के फॉर्म एफ यानी कि पुनर्गठन। तो उन्होंने कहा कि देश में नया नारा रिफॉर्म यानी कि सुधार नहीं है, अपितु रिफॉर्म यानी कि पुनर्गठन है। इंग्लैंड को भारतीय सरकार की नीति निर्माण का अधिकार छोड़ देना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने आत्मसम्मान का संदेश दिया और भारतवासियों से आग्रह किया कि वे अपने आप पे विश्वास रखें। स्वामी विवेकानंद ने भारतवासियों को जागरूक बनाने के लिए कहा कि यदि संसार में कोई पाप है तो वह दुर्बलता ही है। संसार में कोई पाप है तो वह दुर्बलता ही है। सभी प्रकार की दुर्बलता से बचो। दुर्बलता मृत्यु है और सत्य की यह पहचान है, दुर्बलता का विष की भांति परित्याग करो। तो विद्यार्थियों, उस समय ऐसे विचार चल रहे थे। हालाँकि विवेकानंद को मैं उग्रवादी विचारधारा में सम्मिलित नहीं करूँगा, लेकिन उस जब हम राष्ट्रवादियों की बात करते हैं तो विवेकानंद जी का नाम भी आ जाता है। तो जो उग्रवादी थे, जो लाल, बाल, पाल और अरविंद घोष, ये जो चार नेता थे, उनका विचार था कि स्वतंत्रता के अभाव में व्यक्ति के स्वतंत्र व्यक्तित्व का विकास संभव नहीं है। उनके अनुसार राष्ट्रवाद एवं साम्राज्यवाद दोनों परस्पर विरोधी हैं। अतः साम्राज्यवादी अंग्रेज़ों से भारतीयों के कल्याण की कामना करना, उसकी आशा करना एक भ्रम है। अब हम बात करते हैं कि इनके साधन व कार्यक्रम क्या थे उग्रवादियों के। उग्रवादी जो विचारधारा के लोग थे वो भाषणों में, प्रस्तावों में और शिष्टमंडलों में विश्वास नहीं रखते थे। उनका मानना था कि प्रार्थनाओं के और प्रस्तावों के, पिटिशंस के, शिष्टमंडलों के दिन लद चुके हैं, अब वो समय जा चुका है। ये लोग हिंसात्मक प्रतिरोध में, सामूहिक आंदोलन में, आत्म बलिदान के अटल इरादों में विश्वास रखते थे। उन्होंने जनता के मन से विदेशी शक्ति का भय निकालकर उनमें आत्मविश्वास पैदा करने का प्रयत्न किया। कार्यक्रमों की बात करें तो उग्रवादियों ने बहिष्कार, स्वदेशी एवं राष्ट्रीय शिक्षा के त्रिसूत्री कार्यक्रम को अपनाने पर बल दिया। शिक्षा के अंतर्गत ही अखाड़ों में, जिम्नास्टिक में लोगों को सम्मिलित करने के लिए प्रेरित किया। बहिष्कार से तात्पर्य विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, विदेशी सरकार का बहिष्कार, विदेशी नौकरियों का बहिष्कार, दमन, अन्याय एवं अत्याचारों के बढ़ने के साथ ही बहिष्कार का राजनीतिक यंत्र के रूप में अत्यधिक प्रयोग किया जाने लगा। स्वदेशी से तात्पर्य भारतीय वस्तुओं का उपयोग करना, स्वयं अपनी सहायता करना और अपने में आत्मविश्वास जागृत करना। विद्यार्थियों, स्वदेशी केवल आर्थिक ही नहीं अपितु राजनीतिक एवं आध्यात्मिक अस्त्र भी था। उग्रवादियों का जो तीसरा अस्त्र राष्ट्रीय शिक्षा, उन्होंने विदेशी सभ्यता, विदेशी भाषा एवं संस्कृति को त्याग कर भारतीय संस्कृति, सभ्यता, भाषा, गौरवशाली अतीत को अपनाने का परामर्श दिया। सरकार की नियंत्रित जो स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी है, उसके स्थान पर नई पीढ़ी को प्राचीन एवं और जो मूल्यों में, उच्च मूल्यों, नैतिक मूल्यों में दीक्षित करने के लिए राष्ट्रीय शिक्षण संस्थाओं की स्थापना की योजना बन, बनने लगी। उग्रवादी दल की योजना थी कि विद्यार्थियों को देश सेवा के कार्य में लगाया जाए। सर गुरुदास बनर्जी ने, गुरुदास बनर्जी ने बंगाल राष्ट्रीय शिक्षा परिषद बनाई। मद्रास में पछप्पा पछप्पा राष्ट्रीय कॉलेज, पछप्पा राष्ट्रीय कॉलेज मद्रास में, पंजाब में डीएवी कॉलेज की स्थापना और पूरा एक एक के बाद अनेक कॉलेजेस की स्थापना। तिलक ने, लोकमान्य तिलक ने असहयोग का भी सुझाव दिया। उनका कहना था, था कि हम सभी प्रशासनिक कार्यों में सहयोग देते हैं और उन्हें निर्विघ्न चलने देते हैं, अतः हमें अपनी असहयोग रूपी शक्ति का बोध होना चाहिए, जिससे सरकारी कार्य को अगर हम चाहें तो ठप कर सकते हैं। तो ये विद्यार्थियों उग्रवादियों के कार्यक्रम थे। प्रारंभ में उग्रवादी शांतिपूर्ण आंदोलन के पक्ष में थे, परंतु उसके असफल होने पर उन्हें हिंसा व क्रांति का मार्ग अपनाने में कोई संकोच नहीं था। अब हम बात करते हैं उनकी कार्यप्रणाली की। उग्रवादियों द्वारा अपनाई जा रही कार्यप्रणाली के संदर्भ में लाला लाजपत राय के विचार महत्वपूर्ण। वो लिखते हैं कि हम अपने मुंह को राजभवन की ओर से हटाकर जनसाधारण की झोपड़ियों की तरफ मोड़ना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हम सरकार से अपील करने के लिए अपना मुंह नहीं खोलें, अपितु अपने जनसाधारण से अपील के लिए खोलें।
बहिष्कार आंदोलन का यही मनोविज्ञान है, यही आचार है और यही आध्यात्मिक महत्व है। इसी प्रकार लोकमान्य तिलक ने कहा था कि सरकार की प्रतिष्ठा सर्वोपरि है और बायकाट के द्वारा उस प्रतिष्ठा के आधार को समाप्त किया जा सकता है। उन्होंने राजनीतिक हथियार के रूप में बायकाट यानी कि बहिष्कार, स्वदेशी और राष्ट्रीय शिक्षण के पर उन्होंने बल दिया। उनका विश्वास था कि भारतवासी आत्मनिग्रह और संयम के द्वारा विदेशी शासकों से असहयोग कर सकते हैं। शेष अगले व्याख्यान में बहुत बहुत धन्यवाद।